नमस्कार, RAJSTHAN BHAGWATI CLASSES में आपका हार्दिक स्वागत है। कल की rajsthangeography की कक्षा में अपन ने राजस्थान की स्थिति और विस्तार को देख लिया था। राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार कितना है, राजस्थान का देशांतरीय विस्तार कितना है, राजस्थान की कर्क रेखा जो है राजस्थान में कितने दूरी से निकलती है, कितने किलोमीटर तक कर्क रेखा निकलती है, किन किन जिलों से कर्क रेखा निकलती है, ये सभी बातें अपन ने कल की कक्षा में देख ली थी। उसी श्रेणी में अगर अपन आगे चलते हैं तो राजस्थान की सीमाओं का विस्तार आता है। सीमाओं, राजस्थान की सीमाएँ किन किन राज्यों से लगती है, राजस्थान की कितनी किलोमीटर तक सीमाएँ फैली हुई है, ये सभी बातें आज अब अपन आज की क्लास में देखेंगे। तो सर, सबसे पहले अगर देखते हैं तो राजस्थान की स्थिति अपन ने देख ली थी कि राजस्थान की एशिया के संबंध में स्थिति देखते हैं तो दक्षिण पश्चिम आती है, विश्व के संदर्भ में देखते हैं तो उत्तर पूर्व आती है, और भारत के संदर्भ में देखते हैं तो उत्तर पश्चिम की तरफ राजस्थान की स्थिति आती है। तो उसी के साथ राजस्थान की सीमाओं का विस्तार अगर अब देखते हैं तो राजस्थान का अक्षांशीय विस्तार अपन ने कल की क्ला-, क्लास में देख लिया था। आज अपन सीमाओं का विस्तार देखते हैं तो राजस्थान की उत्तर से पश्चिम, राजस्थान की अगर उत्तर से दक्षिण, उत्तर से सॉरी उत्तर से दक्षिण की तरफ अगर विस्तार देखते हैं तो 826 किलोमीटर का विस्तार आता है। राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की अगर लंबाई देखते हैं, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की अगर लंबाई देखें तो 826 किलोमीटर की दूरी आती है। इसको 826 किलोमीटर बोलते हैं उत्तर से दक्षिण की लंबाई। मतलब गंगानगर हनुमानगढ़ से लेके बांसवाड़ा तक की अगर राजस्थान की दूरी देखी जाए सीधी तो 826 किलोमीटर आती है। उसी के साथ पूर्व से पश्चिम की अगर दूरी देखी जाए राजस्थान की तो वो आती है आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। मतलब धौलपुर से लेके अगर जैसलमेर तक की दूरी देखी जाए तो वो आती है आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर की। अब इसी के साथ अपन बात करते हैं कि राजस्थान की उत्तर और दक्षिण, तो उत्तर में राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई जो 826 किलोमीटर बताई है तो वो कहाँ से लेके, ये है गंगानगर। राजस्थान की उत्तरी जो जिला है, सबसे उत्तर में जो जिला है वो उसका नाम है गंगानगर था, सबसे दक्षिण में जो जिला है उसका नाम है बांसवाड़ा। तो उत्तर, उत्तरी, उत्तरी जिला जो हो गया गंगानगर और दक्षिणी जिला हो गया बांसवाड़ा। तो इनके दो बिंदु है जिन, जिनको मतलब मुख्य बिंदु मानते हैं कि यहाँ से लेके दक्षिण तक की दूरी मापी जाती है। तो कोणा गाँव है अपने जैसे गंगानगर का, गंगानगर तहसील का कोणा गाँव है, वहाँ से लेके बोरकुंडा तहसील, बोरकुंडा तहसील है, बोर सॉरी बोरकुंडा गाँव है कुशलगढ़ तहसील में बांसवाड़ा का, वहाँ तक अगर दूरी देखी जाए तो 826 किलोमीटर आती है। तो अगर राजस्थान का उत्तरी गाँव, रा-, उत्तरी सीमा का सबसे लास्ट का गाँव, सबसे अंतिम गाँव पूछा जाए तो कोणा गाँव गंगानगर तहसील में आता है। और दक्षिणी सीमा का सबसे अंतिम गाँव या सबसे अंतिम बिंदु पूछा जाए तो बोरकुंडा गाँव कुशलगढ़ तहसील बांसवाड़ा में आता है। इसी के साथ 826 किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की इसकी लंबाई हो गई। अगर उत्तरी सीमा का सबसे अंतिम गाँव या अंतिम बिंदु पूछा जाए तो कोणा गाँव जो गंगानगर तहसील में आता है, गंगानगर जिले में आता है। और दक्षिणी, दक्षिणी सीमा का अगर लास्ट गाँव पूछा जाए, अंतिम गाँव पूछा जाए तो वो होता है बोरकुंडा गाँव, कुशलगढ़ तहसील, बांसवाड़ा। इसी के साथ अगर पूर्वी सीमा का अंतिम गाँव या अंतिम बिंदु पूछा जाए तो वो है सिलावट गाँव, राजाखेड़ा तहसील, धौलपुर। कौन सा गाँव है? सिलावट गाँव, राजाखेड़ा तहसील, धौलपुर। राजस्थान का पूर्वी सीमा का अंतिम गाँव या अंतिम बिंदु सिलावट गाँव, राजाखेड़ा तहसील, धौलपुर। अंतिम पूर्व से पश्चिम की अगर लंबाई पूछ ली जाए तो आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर होती है। पूर्व का अंतिम बिंदु मतलब अंतिम गाँव पूछ लिया जाए तो होता है सिलावट गाँव, राजाखेड़ा तहसील, धौलपुर। और अगर पश्चिम का अंतिम बिंदु पूछ लिया जाए तो कटरा कटरा जैसलमेर तहसील में आता है। कटरा जैसलमेर ज़िले का कटरा गाँव है जो जैसलमेर तहसील के अंदर आता है। इसका कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि ये सम तहसील के अंदर आता है, लेकिन राजस्थान सॉरी जैसलमेर में सम तहसील नाम की कोई तहसील है ही नहीं। तो कटरा गाँव कौन सी तहसील का है? जैसलमेर तहसील का है। तो राजस्थान का उत्तरी सीमा का अंतिम बिंदु कोणा, दक्षिणी सीमा का बोरकुंडा। पूर्वी सीमा का अंतिम बिंदु है सिलावट गाँव और पश्चिमी सीमा का अंतिम बिंदु है कटरा गाँव। राजस्थान का सबसे पूर्वी गाँव है जो सिलावट ही होता है, सिलान। कई कई किताबों में या कई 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 जगह ये लिखा होता है कि सिलोन गाँव जो है राजस्थान का पूर्वी सीमा का अंतिम बिंदु है, लेकिन नहीं, केवल सिलावट गाँव ही मानते हैं राजाखेड़ा तहसील धौलपुर का जो राजस्थान की पूर्वी सीमा का अंतिम बिंदु होता है। ये अपन ने देख लिया है 826 किलोमीटर अपन ने बताइए उत्तर से दक्षिण की और आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर बताइए अपन ने पूर्व से पश्चिम की लंबाई राजस्थान की। अगर इन दोनों का अंतर देखा जाए, इन दोनों का अंतर देखा जाए तो वो आता है तैयलीस किलोमीटर। तो राजस्थानी रा, राजस्थान की उत्तरी उत्तरी दक्षिणी लंबाई व पूर्व पश्चिम की लंबाई का अगर अंतर पूछ लिया जाए, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई व पूर्व से पश्चिम की लंबाई का अगर अंतर पूछ लिया जाए तो वो कितने किलोमीटर आता है? तैयलीस किलोमीटर आता है। ये कैसे है ये आपको ऊपर पता चल गया होगा। कैसे? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर राजस्थान की पूर्व से पश्चिम की लंबाई है और 826 किलोमीटर अपनी उत्तर से दक्षिण की लंबाई। इन दोनों को अगर माइनस करेंगे तो कितना आएगा उत्तर अपना? तैयलीस किलोमीटर। तो राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई व पूर्व से पश्चिम की लंबाई में अंतर अगर पूछ लिया जाए तो वो कितना आएगा? तैयलीस किलोमीटर। इसी के साथ ये मुख्य बिंदु और आता है, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम की दूरी अपन ने देख ली थी, लंबाई अपन ने देख ली थी। उसी के साथ अपन राजस्थान की विकर्ण की लंबाई देखेंगे कि राजस्थान, ये राजस्थान मानते हैं अपन, ये राजस्थान की ये विकर्ण की लंबाई और ये दोनों विकर्ण होते हैं। राजस्थान की ये विकर्ण की लंबाई कितनी है? तो राजस्थान की विकर्णों की लंबाई देखते हैं तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व अगर विकीर्ण मानते हैं, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, ये दक्षिण पश्चिम, ये ये दक्षिण पश्चिम होगी, ये दक्षिण दिशा होती है, ये उत्तर दिशा होती है, ये पूर्व दिशा होती है, ये पश्चिम दिशा होती है। तो दक्षिण पश्चिम से लेके अगर उत्तर पूर्व तक की बात करी, करी जाए तो उसकी दूरी होती है सात सौ चौरासी किलोमीटर, उसकी दूरी होती है सात सौ चौरासी किलोमीटर। उसी के साथ अगर उत्तर पूर्व से, तो उत्तर पूर्व से लेके दक्षिण सॉरी, उत्तर पश्चिम से लेकर दक्षिण पूर्व तक की देखी जाए तो उसकी दूरी होती है 850 किलोमीटर। उत्तर पश्चिम से लेकर दक्षिण पूर्व तक की अगर दूरी देखी जाए तो वो होती है 850 किलोमीटर। तो राजस्थान के विकर्णों की लंबाई अगर दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की पूछ ली जाए तो वो तो होती है सात सौ चौरासी किलोमीटर, और उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की अगर दूरी पूछ ली जाए तो उसका जो मान आता है वो आता है 850 किलोमीटर। ये भी एक दो बार प्रश्न पूछा जा सक, जा, जा चुका है कि विकर्ण की लंबाई बताइए, राजस्थान की दक्षिण पश्चिम से लेकर उत्तर पूर्व के विकर्ण की लंबाई बताइए, या उत्तर पश्चिम से लेकर दक्षिण पूर्व तक के विकर्ण की लंबाई बताइए। आगे कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको अपन देखते हैं कि राजस्थान का अगर मध्यवर्ती जिला पूछ लिया जाए, राजस्थान का अगर मध्यवर्ती जिला पूछ लिया जाए तो उनमें आता है नागौर। नागौर जो है राजस्थान का, वो राजस्थान के मध्यवर्ती जिलों में आता है, जो जोधपुर के पूर्व की तरफ पड़ता है तो वो नागौर जिला है जो राजस्थान का मध्यवर्ती जिला पड़ता है। मध्यवर्ती जो अक्षांश है वो भी नागौर, दक्षिण देशांतरी है जो भी नागौर से निकलता है। जो राजस्थान का मध्यवर्ती देशांतर रेखा है वो भी नागौर से निकलती है, इसलिए राजस्थान का मध्यवर्ती जिला जो है वो नागौर जिला हो गया। और राजस्थान का अगर मध्यवर्ती गांव पूछ लिया जाए, जब जिला मध्यवर्ती होगा तो गांव भी किसी का होगा, नागौर जिले का ही एक गांव होगा लामपोलाई। लामपोलाई नाम का गांव है जो मेड़ता तहसील है नागौर में, उसमें पड़ता है लामपोलाई गांव, जो राजस्थान का मध्यवर्ती गांव होता है। राजस्थान का मध्यवर्ती जिला पूछ लिया जाए तो नागौर, और राजस्थान का मध्यवर्ती गांव भी किस किस जिले में आता है, नागौर जिले में। कौन सा गांव है, लामपोलाई गांव है। इसी के साथ अगर राजस्थान की स्थलाकृति, राजस्थान की अगर स्थल की आकृति का निर्धारण अगर पूछ लिया जाए कि किन्होंने किया था, तो राजस्थान की स्थलाकृति के सिद्धांत वेगनर, वेगनर थे, वेगनर भूवैज्ञानिक थे जिन्होंने राजस्थान की स्थलाकृति का निर्धारण किया था। राजस्थान की स्थलाकृति वेगनर के सिद्धांत पर आधारित है, या इनका राजस्थान की स्थलाकृति का जो निर्धारण था वो वेगनर महोदय ने किया था। तो राजस्थान की उत्तर से दक्षिण और उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम की दूरी और उनके विकर्णों की दूरी अपन ने बहुत भलीभांति प्रकार से समझ ली है। उनकी दूरियों के बीच में कितना गैप रहता है वो भी अपन ने देख लिया है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में आने लायक है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं, इसलिए इनको ध्यान से देखें। इसी श्रेणी में अपन आगे देखते हैं, अगर राजस्थान की आकृति की बात की जाए कि राजस्थान की आकृति कौन से प्रकार की है, तो राजस्थान की जो आकृति है वो पतंगाकार या विषम कोणीय चतुर्भुज मानी जाती है। देखते हैं कि राजस्थान की आकृति जो है यह चतुर चतुर्भुजाकार, चतुर्भुजाकार विषम कोणीय चतुर्भुजाकार, विषम कोणीय चतुर्भुज, विषम कोणीय चतुर्भुज के समान मानी जाती है या पतंगाकार मानी जाती है, या पतंगाकार, पतंगाकार मानी जाती है। राजस्थान की अगर आकृति की बात कर ले कि राजस्थान की कैसी आकृति है, तो राजस्थान की आकृति जो है चतुर्भुज, विषमकोणीय चतुर्भुज के समान या पतंग के समान आकृति है। राजस्थान की आकृति कैसी है, विषमकोणीय चतुर्भुज के समान या पतंग के समान। तो राजस्थान की स्थलाकृति पहली बार अगर किसी व्यक्ति ने बताई थी तो उनका नाम है टी एच हैंडले जी। राजस्थान की स्थलाकृति, राजस्थान की स्थलाकृति का निर्धारण तो किया था वेगनर महोदय ने, और राजस्थान की स्थलाकृति के बारे में अगर पहली बार किसी ने बताया था तो वो है टी एच हैंडले जी।
जो जयपुर के राम सिंह द्वितीय के कार्यकाल में थे। जयपुर रियासत के हेल्थ ऑफिसर के रूप में भी ये टी एच हैंडले जी रहे थे। कौन? टी एच हैंडले जी। इन्होंने क्या किया था कि राजस्थान की स्थलाकृति पहली बार जो बताई थी जिस व्यक्तित्व ने, वो है टी एच हैंडले जी, जो जयपुर रियासत के हेल्थ ऑफिसर भी रह चुके थे और राम सिंह द्वितीय के कार्यकाल में ये जयपुर में थे। तो अगर इसी के साथ अपने राजस्थान की स्थिति को देख लिया, राजस्थान के विस्तार को समझ लिया है थोड़ा बहुत, उसी के आगे अपन देखते हैं कि राजस्थान की अगर कुल स्थलीय सीमा की बात की जाए, राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा तो वो होती है 5920 किलोमीटर, 5920 किलोमीटर। राजस्थान की आकृति कैसी होती है? विषमकोणीय चतुर्भुज के समान या पतंगाकार के समान, पतंग के समान। तो राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा की बात की जाए, राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा होती है 5920 किलोमीटर। कितनी होती है? 5920 किलोमीटर। राजस्थान के जलीय सीमा लगती ही नहीं है। अगर प्रश्न आ जाए कि राजस्थान की जलीय सीमा किस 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 समुद्र से लगती है, किस महासागर से लगती है, तो राजस्थान की कोई भी जलीय सीमा नहीं लगती है। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखना चाहिए। राजस्थान की कोई भी जलीय सीमा नहीं लगती है। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा की बात कर ली जाए, राजस्थान की कुल सीमा स्थलीय सीमा थी 5920, जिसमें से राजस्थान के अंतर्राज्यीय राज्यों के बीच लगने वाली सीमा, राजस्थान और किसी अन्य राज्य के साथ लगने वाली सीमा जो है उसका निर्धारण हुआ 4850 किलोमीटर। राजस्थान की किसी अन्य राज्य के साथ लगने वाली सीमा का निर्धारण हुआ है 4850 किलोमीटर। और राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा, राजस्थान की अंतर्राज्य होती है जो दो राज्यों के बीच लगती है, दो राज्यों के बीच लगने वाली, राज्य और राज्य के बीच लगने वाली सीमा तो होती है अंतर्राज्य, और अंतर्राष्ट्रीय होती है किसी राज्य, राज्य की देश के साथ या किसी देश की देश के साथ या राज्य की देश के साथ लगने वाली सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा होती है। तो अंतर्राज्यीय सीमा दो राज्यों के बीच लगने वाली सीमा और अंतर्राष्ट्रीय सीमा दो देशों के बीच, एक राज्य या किसी देश के बीच लगने वाली सीमा। तो अंतर्राज्यीय सीमा राजस्थान की है 4850 किलोमीटर और अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है राजस्थान की है 1070 किलोमीटर। अंतर्राष्ट्रीय सीमा राजस्थान की एकमात्र, एक ही मात्र, एकमात्र देश के साथ लगती है जिसका नाम है पाकिस्तान। अंतर्राज्यीय सीमा राजस्थान के <coughs> अलग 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 सॉरी अलग अलग राज्यों के साथ लगती है, जिसमें से पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी, गुजरात। पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी और गुजरात, ये राज्य राजस्थान, राजस्थान के साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, जिसकी लंबाई है 4850 किलोमीटर। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा केवल पाकिस्तान देश के साथ लगती है, जिसकी, जिसकी लंबाई है 1070 किलोमीटर। अगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा की राजस्थान के संबंध में पूछ ली जाए कि इसका प्रतिशत कितना है देश के संबंध में, कुल स्थलीय सीमा है देश से उसके सम, उसके सापेक्ष का प्रतिशत कितना है, तो इसका प्रतिशत है अठारह पॉइंट जीरो सात प्रतिशत। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का प्रतिशत जो देश के सापेक्ष पूछ लिया जाए कि जो रेड क्लिफ रेखा है उसका प्रतिशत कितना है, तो अठारह पॉइंट जीरो सात प्रतिशत राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से प्रतिशत है। रेड क्लिफ रेखा, आगे जो रेड क्लिफ रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्धारण करती है, उसको कौन सी रेखा कहते हैं? रेड क्लिफ रेखा। राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक हज़ार सत्तर किलोमीटर लगती है, जिसका अगर प्रतिशत देखा जाए कुल स्थलीय सीमा में तो अठारह पॉइंट ज़ीरो सात प्रतिशत इसका कुल स्थलीय सीमा का, कुल स्थलीय सीमा राजस्थान की थी पांच हजार नौ सौ बीस किलोमीटर, उसमें से अगर रेड क्लिफ रेखा का प्रतिशत देखा जाए एक हजार सत्तर किलोमीटर का अगर प्रतिशत देखा जाए तो वो आता है अठारह पॉइंट ज़ीरो सात प्रतिशत। ये भी प्रश्न बन सकता है कि राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा का कुल स्थलीय सीमा से प्रतिशत बताइए तो अठारह पॉइंट जीरो सात प्रतिशत। अगर दूरी पूछ ली जाए तो, लंबाई पूछ ली जाए तो एक हजार सत्तर किलोमीटर आती है। इसी के आगे देखते हैं कि रेड क्लिफ रेखा, रेड क्लिफ रेखा कौन सी होती है? भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय जो सीमा बना रही है वो रेखा अगर कहलाती है तो उसका नाम है रेड क्लिफ रेखा। या भारत और राजस्थान के बीच, भारत और जब पाकिस्तान के बीच होगी तो राजस्थान भी भारत के अंदर आ गया, तो भारत और राजस्थान के बीच जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है उस रेखा को कहते हैं रेड क्लिफ रेखा। रेड क्लिफ रेखा एकमात्र विश्व की एकमात्र ऐसी रेखा है जिसका निर्धारण जो था मानचित्र में कलम से किया गया। विश्व की एकमात्र ऐसी रेखा जिसका निर्धारण कलम से किया गया है उस रेखा का नाम है रेड क्लिफ रेखा। इसका जो निर्धारण हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में, इसका जो निर्धारण हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत पाकिस्तान के विभाजन के समय इसका निर्धारण हुआ था। उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत पाकिस्तान के विभाजन के समय इसका निर्धारण हुआ था, जिसके अध्यक्ष अगर बताए जाते हैं तो सिर, सर सिरिल रेडक्लिफ जी थे। इसके अध्यक्ष कौन थे? सर सिरिल रेडक्लिफ जी। सीमा आयोग बनाया था उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसी टाइम भारत और पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण हो गया था। उस रेडक्लिफ रेखा की जो सीमा आयोग बनाया गया था उसमें अगर कांग्रेस के अध्यक्ष देखे जाए, मनोनीत अध्यक्ष देखे जाए तो उनका नाम था मेहरचंद जी महाजन और तेज सिंह जी। मेहरचंद जी महाजन और तेज सिंह जी, ये दो थे कांग्रेस के मनोनीत सदस्य। और अगर मुस्लिम लीग के सदस्य या मुस्लिम लीग के जो सदस्य देखे जाए तो दीन मोहम्मद और मोहम्मद मुनीर जी, दीन मोहम्मद और मोहम्मद मुनीर जी, ये थे मुस्लिम लीग के सदस्य तथा कांग्रेस द्वारा मनोनीत सदस्य थे मेहरचंद महाजन जी और तेज सिंह जी। उन्नीस सौ सैंतालीस में सीमा आयोग बनाया गया था, उसी समय भारत और पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण, रेड क्लिफ सीमा का निर्धारण हो गया था। रेड क्लिफ सीमा की अगर कुल लंबाई की बात कर ली जाए भारत में, कुल लंबाई की पूरी भारत और पाकिस्तान की सीमा की बात कर ली जाए तो उसकी लंबाई है तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर। भारत और पाकिस्तान की जो सीमा है रेड क्लिफ रेखा, उसकी कुल लंबाई की बात कर ली जाए तो वो आती है तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर आती है, जो भारत के तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों से निकलती हुई जाती है। तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों के टच होती हुई जाती है, जिनमें राजस्थान, पंजाब और गुजरात। तीन राज्य आगे राजस्थान, पंजाब और गुजरात। दो केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से आगे? जम्मू और कश्मीर और लद्दाख। जम्मू कश्मीर और लद्दाख, तीन राज्य हो गए, दो केंद्र शासित प्रदेश हो गए। कुल लंबाई होगी राजस्थान रेड क्लिफ रेखा की तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर। भारत और पाकिस्तान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसको रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। एकमात्र विश्व की एकमात्र ऐसी रेखा जिसका कलम से निर्धारण हुआ है उसी को क्या कहते हैं? रेड क्लिफ रेखा कहते हैं।
भारत में अपन ने रेड क्लिफ रेखा की लंबाई देख ली है, तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर होगी, जो तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों प्रदेशों से होती हुई जाती है। उसी के साथ राजस्थान में अगर रेड क्लिफ रेखा की लंबाई देख ली जाए, एक हजार सत्तर किलोमीटर आती है, जो भारत की रेड क्लिफ रेखा के संदर्भ में बत्तीस पॉइंट तीस प्रतिशत होती है। राजस्थान में अगर रेड क्लिफ रेखा की लंबाई पूछ ली जाए तो एक हजार सत्तर किलोमीटर, और अगर प्रतिशत पूछ लिया जाए तो बत्तीस पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत होती है। अगर इसी के साथ अपन आगे देखते हैं कि पाकिस्तान से लगने वाले सीमावर्ती जो जिले हैं, पाकिस्तान के साथ सीमा बना, राजस्थान सीमा बना रहा है एक हजार सत्तर किलोमीटर, तो एक हजार सत्तर किलोमीटर किन किन जिलों से कितनी कितनी सीमा बन रही है अपन आगे देखते हैं। तो गंगानगर सर्वप्रथम चार जिले आते हैं, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। ये चार जिले हैं जो पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहे हैं। इनमें सबसे पहले आता है गंगानगर, जो उत्तरी उत, उत्तरी जिला है राजस्थान का गंगानगर। गंगानगर के साथ राज, जो पाकिस्तान की सीमा बन रही है वो बन रही है 210 किलोमीटर। गंगानगर के साथ पाकिस्तान की सीमा बन रही है 210 किलोमीटर। जो गंगानगर के गंगानगर, करणपुर, रायसिंहपुर, अनूपगढ़ और घड़सान नाम का गांव पड़ता है उससे बनती है। गंगानगर, करणपुर, रायसिंहपुर, अनूपगढ़ और घड़सान, ये ये पांच जो गांव है या पांच जो तहसीलें हैं उनके साथ पाकिस्तान की सीमा लगती है। गंगानगर से पाकिस्तान की सीमा कितनी लगती है? 210 किलोमीटर। आगे दूसरा जो जिला आता है अपना राजस्थान का बीकानेर, बीकानेर जिला आता है जिसकी राजस्थान पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। पाकिस्तान के साथ बीकानेर जिले की सीमा लगती है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। जो बीकानेर के दो तहसीलों या दो गांवों से लगती है, खाजूवाला और कोलायत। खाजूवाला और कोलायत से बीकानेर राजस्थान राजस्थान के बीकानेर जिले की पाकिस्तान से सीमा लगती है। कितने किलोमीटर लगती है? एक सौ अड़सठ किलोमीटर। तीसरी जो है जैसलमेर, तीसरा जो जिला है राजस्थान का जैसलमेर, उससे सर्वाधिक सीमा लगती है पाकिस्तान की चार सौ चौसठ किलोमीटर, चार सौ चौसठ किलोमीटर, जो जैसलमेर के पोकरण और जैसलमेर तहसीलों से लगती है। जैसलमेर के पोकरण और जैसलमेर तहसीलों से चार सौ चौसठ किलोमीटर सीमा लगती है पाकिस्तान से। तो पाकिस्तान से जैसलमेर की सीमा कितनी होगी? चार सौ चौसठ किलोमीटर। चौथे नंबर पे आता है बाड़मेर। बाड़मेर की पाकिस्तान से सीमा लगती है 228 किलोमीटर। बाड़मेर से पाकिस्तान की जो सीमा लगती है वो कितनी होती है? 228 किलोमीटर। जो बाड़मेर की शिव, रामसर और चौहटन तहसीलों से लगती है। शिव, रामसर और चौहटन तहसीलों से पाकिस्तान के साथ सीमा लगती है। तो अगर बात करें बात करें अपन कि ये अपना राजस्थान हो गया, ये राजस्थान हो गया, तो सबसे पहले अपना आता है गंगानगर। कौन सा आता है? गंगानगर। उसके बाद में अपना आता है बीकानेर। कौन सा आता है? बीकानेर। उसके बाद में अपना आता है जैसलमेर। कौन सा आता है? जैसलमेर। उसके बाद में अपना आता है बाड़मेर। ये चार ऐसे जिले हैं जिनके साथ पाकिस्तान पाकिस्तान देश की सीमा लगती है, जिसे रेड क्लिफ रेखा कहते हैं। वो केवल चार जिले हैं अपने राजस्थान के जिनसे सीमा बनाते हैं। सब सबसे पहले उत्तर दिशा में आता है गंगानगर, उसके बाद में बीकानेर, फिर जैसलमेर, फिर बाड़मेर। ये चार ऐसे जिले हैं जिनके साथ पाकिस्तान सीमा बनाता है। सबसे कम अगर सीमा की बात की जाए, सबसे कम अगर पाकिस्तान के साथ सीमा की बात की जाए तो वो है बीकानेर। कितनी है? एक सौ अड़सठ किलोमीटर। कितनी है? एक सौ अड़सठ किलोमीटर। सबसे ज्यादा अगर सीमा की बात की जाए कि पाकिस्तान के साथ सबसे अधिक सीमा कौन बनाता है तो वो बनाता है जैसलमेर। जैसलमेर के साथ सीमा बनती है चार सौ चौसठ किलोमीटर। कितनी बनती है? चार सौ चौसठ किलोमीटर। उसके बाद में आता है तो दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर बनाता है बाड़मेर के साथ। बाड़मेर के साथ पाकिस्तान की सीमा बनती है 228 किलोमीटर। गंगानगर के साथ बनती है 210 किलोमीटर। कितनी बनती है? 210 किलोमीटर। तो चार ऐसे ज़िले हैं राजस्थान के जिन, जिनकी पाकिस्तान देश के साथ क्या बनती है? सीमा बनती है। जिनमें आता है गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। सबसे ज़्यादा अगर सीमा की बात कर ली जाए तो वो बनती है जैसलमेर ज़िले से चार सौ चौसठ किलोमीटर। उसके बाद में अगर बात कर लीजिए दूसरे नंबर पे तो बाड़मेर आता है जिसके साथ बनती है 228 किलोमीटर। तीसरे नंबर पे आता है गंगा, गंगानगर जिला, जिसके साथ बनती है 210 किलोमीटर। और चौथे नंबर पे आता है बीकानेर, जिसके साथ पाकिस्तान राज्य की, पाकिस्तान देश की सीमा लगती है एक सौ अड़सठ किलोमीटर। तो अंत, अगर बात कर ली जाए, आगे बात करते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अगर स्थित संभाग, कितने संभाग अंतर्राष्ट्रीय सीमा पे लगते हैं? ज़िले तो लगते हैं चार और संभाग लगते हैं दो। संभाग कितने लगते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा पे? दो। कौन कौन से संभाग है? जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग। बीकानेर संभाग और जोधपुर संभाग। कितने संभाग हो गए? दो। तो दो संभागों की सीमा लगती है किससे? पाकिस्तान देश से। ज़िले कितने हो गए? चार। जोधपुर संभाग सर्वाधिक सीमा अगर किसी संभाग से लगती है तो वो लगती है जोधपुर संभाग से, क्योंकि जो जैसलमेर जिला है वो जोधपुर संभाग में आता है, इसलिए सर्वाधिक सीमा कौन से संभाग से लग गई? जोधपुर संभाग से। क्षेत्रफल की दृष्टि से भी अगर पूछ लिया जाए सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? जोधपुर संभाग है। क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा सबसे बड़ा संभाग है? जोधपुर संभाग है। अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से रेड रेड रेखा के संदर्भ में पूछ लिया जाए तो वो भी कौन सा संभाग होगा? जोधपुर संभाग ही होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग जोधपुर हो गया। अगर न्यूनतम सीमा की अगर बात कर ली जाए कि रेड क्लिप रेखा से न्यूनतम सीमा कौन से संभाग से लगती है तो बीकानेर संभाग है जिससे न्यूनतम सीमा लगती है रेड क्लिप रेखा की। सर्वाधिक निकट संभागीय मुख्यालय अगर कोई पूछ लिया जाए कि सर्वाधिक निकट संभागीय मुख्यालय कौन सा है रेड क्लिप रेखा के या पाकिस्तान की सीमा के तो सर्वाधिक निकट संभागीय मुख्यालय हो गया बीकानेर संभाग। न्यूनतम सीमा कौन से संभाग से लगती है? बीकानेर से। और न्यूनतम सीमा जो लंबाई में बात कर ले वो भी किससे लगती है? बीकानेर ज़िले से। इसी के साथ बात करते हैं कि राजस्थान को स्पर्श करने वाले पाकिस्तान के अगर जिलों की बात कर ले तो पाकिस्तान के ज़िले हो गए नौ ज़िले, और प्रांत अगर दो प्रांतों की बात कर ले तो प्रांत कितने हो गए? दो प्रांत। राजस्थान को स्पर्श करने वाले पाकिस्तान के जिलों की संख्या पूछ ली जाए तो वो होती है नौ, और पाकिस्तान के प्रांत लगते हैं दो। तो पाकिस्तान के साथ राजस्थान की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है वो बनती है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। किन किन जिलों से बनती है? तो चार ज़िले हो गए अपने, गंगानगर, दूसरा बीकानेर, तीसरा हो गया अपने जैसलमेर, चौथा हो गया अपने बाड़मेर। सबसे ज़्यादा अगर सीमा पूछ ली जाए तो वो लगती है जैसलमेर से चार सौ चौसठ किलोमीटर। दूसरे नंबर पे पूछ लिया जाए तो वो लगता है बाड़मेर से। कितने किलोमीटर लगती है? 228 किलोमीटर। तीसरे नंबर पे पूछ लिया जाए तो वो होता है गंगानगर। गंगानगर की सीमा लगती है अंतर्राष्ट्रीय सीमा 210 किलोमीटर। और लास्ट में अगर चौथा स्थान पूछ लिया जाए तो आता है बीकानेर राज्य का, बीकानेर ज़िले का, जिसकी एक सौ अड़सठ किलोमीटर लगती है पाकिस्तान से सीमा। संभाग कितने लगते हैं पाकिस्तान की सीमा से? दो संभाग लगते हैं। कौन कौन से? जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग। सर्वाधिक सीमा किस संभाग से लगती है? तो जोधपुर संभाग से लगती है। और न्यूनतम सीमा किस संभाग से लगती है तो वो लगती है बीकानेर संभाग से।
क्षेत्रफल की दृष्टि से अंतर्राष्ट्रीय सीमा पे सबसे बड़ा संभाग कौन सा माना जाता है? तो वो माना जाता है जोधपुर संभाग और उसके बाद में माना जाता है बीकानेर संभाग। सर्वाधिक निकट अगर संभागीय मुख्यालय पूछ ले, सर्वाधिक निकट संभागीय मुख्यालय होता है बीकानेर संभाग का। इसी के साथ अगर पूछ लिया जाए कि राजस्थान को स्पर्श करने वाले पाकिस्तान के जिलों की संख्या बताइए तो वो होते हैं नौ ज़िले। और प्रांत अगर पूछ ली जाए तो कि कितने प्रांत लगते हैं पाकिस्तान के तो वो लगते हैं दो प्रांत। तो आइए देखते हैं कि पाकिस्तान के कौन कौन से ज़िले लगते हैं कौन कौन से प्रांत लगते हैं। पाकिस्तान का जो पहला जो जिला है वो है बहावल नगर, दूसरा है बहावलपुर, तीसरा है रहीम यार खान, चौथा है घोटकी, पांचवा है सुकुर, छठवां है खैरपुर सातवां है सगर, आठवां है अमरकोट और नौवां है थार पारकर। ये नौ ज़िले हो गए बहावल नगर, बहावलपुर, रहीम यार खान, घोटकी, सुकुर, खैरपुर, सगर, अमरकोट और थार पारकर। बात करते हैं अपन बहावल नगर। बहावल नगर की अगर सीमा पूछ ली जाए तो गंगानगर के साथ लगती है और बीकानेर के साथ लगती है। तो बहावल नगर जो है पाकिस्तान का जिला है, बहावल नगर की सीमा लगती है राजस्थान के दो जिलों से, गंगानगर और बीकानेर से। बहावलपुर की सीमा लगती है बीकानेर और जैसलमेर से। आगे के चार जो हैं, रहीम यार खान, घोटकी, सुकुर और खैरपुर, इन चारों की जो सीमा लगती है वो लगती है केवल जैसलमेर ज़िले से। उसके आगे सगर सगर की जो सीमा लगती है वो जैसलमेर और बाड़मेर दोनों से लगती है। उमरकोट की जो सीमा लगती है वो बाड़मेर से लगती है और थार पारकर की सीमा भी कहाँ से लगती है? बाड़मेर से। अगर पाकिस्तान के जिलों में सर्वाधिक जो पूछ लिया जाए कि सर्वाधिक सीमा किस, किसकी लगती है तो बहावल नगर जो जिला है पाकिस्तान का उसकी सर्वाधिक सीमा किससे लगती है? राजस्थान से लगती है। और सर, सबसे न्यूनतम सीमा जो लगती है वो अमरकोट उमरकोट की लगती है बाड़मेर राज्य बाड़मेर ज़िले से लगती है उमरकोट की न्यूनतम सीमा। ये हो गए और प्रांत हो गए दो पंजाब प्रांत। पंजाब प्रांत के तीन तीन ज़िले हो गए बहावल नगर बहावलपुर और रहीम यार खान। ये जो तीनों ज़िले हैं ये पंजाब प्रांत के हैं और बाकी के जो छह ज़िले हैं घोटकी सुकुर खैरपुर सगर अमरकोट और थार पारकर। ये सिंध प्रांत के ज़िले हैं। पाकिस्तान के साथ सीमा बताई थी अपन ने एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, जो राजस्थान के चार जिलों में से होती हुई जा रही थी, जिनका नाम था गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर, इन चारों के साथ। और पाकिस्तान के अगर ज़िले पूछ लिए जाए तो नौ ज़िले थे, प्रांत कितने थे? दो। नौ जिलों में बहावल नगर, बहावलपुर, रहीम यार खान, घोटकी, सुकुर, खैरपुर, सगर, अमरकोट और थार पारकर। बहावल नगर की राजस्थान के साथ सर्वाधिक सीमा लगती है और उमरकोट की राजस्थान के साथ न्यूनतम सीमा लगती है।